हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है Manisha Kaushik. I am an astrologer, a tarot card reader, numerologist and vastu feng shui consultant और मैं आपसे अपने यूट्यूब चैनल पर बात करती हूँ आपके सपनों के बारे में। तो आज एक और सपने के बारे में जिक्र करेंगे हम, जो हम में से काफ़ी लोगों ने कभी ना कभी ज़रूर देखा होगा या किसी ने आपसे इस सपने के बारे में जिक्र ज़रूर किया होगा, जब सपने में हम खुद को अपनी नौकरी खोते हुए देखते हैं, यानी कि losing a job in your dream. अब भले आप जो नौकरी करते हैं या आप स्टूडेंट हैं या आप आपका अपना बिजनेस है, पर जब भी नौकरी से जुड़े सपने आते हैं और ख़ासकर वो कि जब हमें नौकरी से निकाल दिया गया हो या हमारी नौकरी छूट गई हो या हमें ये कहा गया हो कि कल से नौकरी पर आने की ज़रूरत नहीं है, तो बड़े स्ट्रेसफुल सपने होते हैं। शायद हमें जागकर ये एहसास हो कि हम तो नौकरी करते ही नहीं हैं या अभी मैं उस फेज़ में ही नहीं हूँ या ऐसी कोई बात ही नहीं चल रही, फिर भी जो टेंशन, जो स्ट्रेस हमें सोते हुए महसूस होता है वो ज़रूर काफ़ी होता है हमारे पूरे दिन को कहीं ना कहीं अपसेट करने के लिए। तो चलिए अंडरस्टैंड करते हैं कि ऐसे सपने अक्सर हमें आते क्यों हैं। सबसे पहला सवाल आपको जो समझने वाला ये है कि क्या आपकी मौजूदा ज़िंदगी में कोई स्ट्रेस चल रहा है नौकरी से रिलेटेड। अगर नौकरी से रिलेटेड कोई स्ट्रेस ऑलरेडी चल रहा है तो ऐसे सपने आने का मतलब है सिर्फ और इस आपकी इनसिक्योरिटीज़, आपका स्ट्रेस आपके मन पर, आपके दिल पर जो है वो बहुत ज़्यादा हावी हो गया है, तभी आपको ऐसा सपना आ रहा है। लेकिन मान लीजिए कि ऐसा कुछ भी नहीं है। कई बार क्या होता है कि जो पीयर प्रेशर होता है, यानी कि हमारे आसपास वाले हमसे बेहतर परफॉर्म कर रहे हों, तब भी हमें इनसिक्योरिटी होनी शुरू होती है कि कहीं ऐसा ना हो या प्रमोशन का समय नज़र आ रहा है और बॉस ने कहा कि चलो देखते हैं कि आपका प्रमोशन इस साल होगा नहीं होगा। तो ऐसे भी सवालों के बीच हमें ऐसे सपने ज़रूर आते हैं जहां हमें लगता है कि कोई चीज़ हमसे खो गई। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जब भी ऐसा सपना आता है, नौकरी एक्चुअली है क्या? कमाने का एक ज़रिया। तो यानी कि जब हमें ज़िंदगी में कमाने के ज़रिए कम होते हुए नज़र आ रहे हों, या ये कहिए कि हमें हम पे कर्ज़ जो है वो बढ़ रहा हो, हमारी फाइनेंशियल ज़िम्मेदारियां बढ़ रही हों। फाइनेंशियल ज़िम्मेदारियों का मतलब क्या है? मान लीजिए आपने अभी-अभी कोई घर लिया जिसकी लोन की इंस्टॉलमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा जाती है, तब भी ऐसे सपने आपको परेशान कर सकते हैं। तो ये सिर्फ मैं छोटे-छोटे एग्जाम्पल्स दे रही हूँ अंडरस्टैंड करने के लिए कि जब किसी चीज़ की हमारी, आ, इनकम से ज़्यादा जो है वो हमारे ऊपर ज़िम्मेदारियों का बोझ जो है वो आना शुरू हो जाए, तब हमें अक्सर ऐसे सपने परेशान करते हैं। जब हमें ये इनसिक्योरिटी हो, ये एंग्जाइटी हो कि अगर मेरी नौकरी चली गई तो मैं इस चीज़ का बोझ जो है या इन खर्चों को मैं कैसे निकालूंगा। अब वो भले बीमारी हो, भले वो शादी हो, किसी भी तरीके का खर्चा आपके पास, आपके सिर पर क्यों ना आ रहा हो, जब आपको ऐसा सपना आए कि नौकरी मेरी जा रही है, इट डजेंट एक्चुअली मीन, इसका मतलब ये नहीं है कि सच में आपकी नौकरी जाने वाली है। हाँ, जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि किस समय आपने वो सपना देखा, किस उम्र में देखा, आप एक्चुअली क्या करते हैं, तो ये कनेक्शन काफ़ी चीज़ों से हो सकता है। तो इसलिए वो कब रिकॉर्ड करेंगे, जब आप हमें लिखेंगे या हमें संपर्क करेंगे। उसके साथ साथ खासकर you know कि ये जो नौकरी से जुड़े हुए सपने हमें तब आते हैं जब हमारी मौजूदा ज़िंदगी में कोई ज़िम्मेदारी बढ़ने वाली हो। अगर प्रमोशन आपका हुआ है लेकिन वो बड़ी ही तकलीफ़, बड़ी ही मशक्क़त के बाद हुआ है, तब भी ऐसे सपने आ सकते हैं, क्योंकि शायद हमें किसी you know कभी कलीग ने ऐसी कोई बात कही कि आप तो ये प्रमोशन डिज़र्व नहीं करते थे, या बॉस ने आपको प्रमोशन देकर एहसान जताया, तब भी ऐसे सपने जो हैं वो परेशान कर सकते हैं। अगर आप अपनी नौकरी को लेकर खुश नहीं हैं, तब भी ऐसे सपने आते हैं कि आपकी नौकरी छूट गई। अब इस दर्द का एहसास जो है वो तब होता है, इसका मतलब है कि अब आपको नई नौकरी की तलाश करनी चाहिए। यहाँ पे जो ये पेन है ना, वो दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। अब एक चीज़ का और ख़ास ध्यान रखना हो कि जब आप खुद बदलाव की ओर बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, अब वो बदलाव मेजरली क्योंकि हम नौकरी में क्या करते हैं, हमारे दिन का जो, अगर हम ये कहें कि हम एक फुल टाइम जॉब में हैं, तो आप ये सोचिए कि अगर 9 बजे ऑफिस आपको पहुंचना है तो उसके लिए आपको अपने दिन की शुरुआत शायद 6 या 7 बजे तो कम से कम करनी पड़ेगी, और ये 6 से 7 बजे के बाद का जो सफ़र है, आप घर जो है वापस अगेन 12 घंटे के बाद ही अप्रॉक्सीमेटली पहुँचते हैं। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि आप अपने दिन का मेजर पोर्शन अपनी वर्क लाइफ के साथ बिताते हैं। तो जब भी ऐसा होता है कि कोई चीज़ हमारी ज़िंदगी में इतनी इम्पॉर्टेंट हो या हमारे रूटीन का इतना बड़ा पार्ट हो, तब ऐसे सपने आते हैं। जब ज़रूरी नहीं कि वो आपके करियर लाइफ को ही डिनोट करें, बल्कि किसी और ज़िम्मेदारी को भी अफेक्ट कर सकते हैं, ज़िम्मेदारी से रिलेटेड भी वो इंडिकेशंस दे सकते हैं। पर हमें उन सिग्नल्स का समझ इसीलिए आता है क्योंकि वो 12 घंटे हम एक you know एक रूटीन में जो है वो घूम रहे हैं। तो इसलिए आपके सपनों में अगर आपको फायर किया या आप फायर हुए या आपको लगा कि आपको पास लेटर आया है कि मुझ मेरी नौकरी जो है वो चली गई है, तो पहले उसका रूट कॉज इवैल्यूएट करेंगे। जब हम रूट कॉज के ऊपर काम करेंगे तो ऑटोमेटिकली जो है वो ये सपने भी आने बंद हो जाएंगे। अगर आपने देखा, कोई भी सपना देखा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हमारी जो लिस्ट है, हमारे जो इतने सारे आज तक मैंने वीडियोस रिकॉर्ड किए हैं, एक बार उस लिस्ट को भी गो थ्रू ज़रूर कीजिएगा। शायद आपके सपनों के बारे में हम ऑलरेडी जिक्र कर चुके हों, और अगर नहीं भी किया तो आप ही के कमेंट से हम आगे आने वाले वीडियोस में उन टॉपिक्स को ज़रूर शामिल करेंगे। जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, और किस बारे में आप सुनना चाहते हैं कमेंट्स में बताना मत भूलिएगा।